इस वीडियो में हम जानेंगे कि whatsapp me google drive backup को कैसे हटाया जाता है। तो अगर आप अपने मोबाइल के whatsapp को ओपन करते हैं तो whatsapp को ओपन करने पर आपका चैट ओपन नहीं हो रहा है, आपका whatsapp ओपन नहीं हो रहा, बल्कि यहाँ पर आपको यह वाला मैसेज आ रहा है, यहाँ पर आपको google drive backup का मैसेज आ रहा है। तो आप अपने whatsapp से इस ऑप्शन को कैसे हटा सकते हैं। तो whatsapp को ओपन करने के बाद जो whatsapp है आपका ओपन नहीं हो रहा है, कुछ इस तरह का मैसेज आ रहा है। तो इसे आप नेवर पर क्लिक करके हमेशा के लिए हटा सकते हैं, नहीं तो आप, आप जो भी whatsapp पर चैट मैसेज करते हैं उसका बैकअप लेना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको डेली, वीकली और मंथली बैकअप का ऑप्शन है। आप इनमें से तीनों को सेलेक्ट करके कोई भी ओके कर सकते हैं, जिससे आप जो भी चैट करेंगे, जो भी मैसेज करेंगे, सभी का ऑटोमेटिक बैकअप यहाँ पर होता रहेगा। अगर आप चाहते हैं कि आपके whatsapp का चैट और मैसेज बैकअप में ना आए तो यहाँ पर आपको नेवर पर क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद आपको डन पर क्लिक कर देना है। डन पर क्लिक कर देने के बाद आपका whatsapp जो है यहाँ पर ओपन हो जाएगा और आपका जो बैकअप वाला ऑप्शन आ रहा था वह हमेशा के लिए हट जाएगा। तो इस तरह से आप अपने whatsapp me google drive backup को बड़ी आसानी से हटा सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।